तो इस फोन को लेकर यार काफ़ी सवाल आ रहे थे। ऑन पेपर ये फ़ोन काफ़ी बैलेंस्ड है, बजट फाइव जी फ़ोन के हिसाब से देखा जाए बारह हज़ार में आपको ये फ़ोन मिल जाएगा Realme twelve X five G और इसे आप फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हो। बट क्या आपको खरीदना चाहिए वही जानते हैं बहुत सिंपल तरीके से। पहली बार इस चैनल पर आए हो तो मेरा नाम है प्रभवीर, प्लीज़ सब्सक्राइब करना अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है। बॉक्स कंटेंट में हर बार Realme वाले अच्छा करते हैं, सब कुछ आपको बॉक्स में मिलता है। इवन डिस्प्ले पे आपको एक प्री अप्लाइड स्क्रीन प्रोटेक्टर भी मिलता है, तो पहले दिन ही आपको टेम्पर ग्लास ढूंढना नहीं पड़ेगा, ये नॉर्मल स्क्रैचेस से प्रिवेंट कर लेगा। अब डिज़ाइन के अंदर यहाँ पे आपको दो कलर मिलते हैं, एक ग्रीन कलर है और एक पर्पल कलर है। पर्पल वाला मेरे पास है इस टाइम पे और ये वही Realme का जो ट्वेल्व सीरीज़ का डिज़ाइन लैंग्वेज है वही लेके आता है। सेंटर में कैमरा मॉडल है बड़ा सा, बस डिफरेंस है यहाँ पे आपको एक पूरी प्लास्टिक बैग मिलती है और बाकी आपको Realme twelve series में लेदर फिनिश टाइप मिल रही थी, लेकिन ये भी मैट फिनिश लेके आता है। और बीच में इसमें भी वो लाइन सी जो पैटर्न मिलता है बाकी फोन्स में वो इसके अंदर भी मिलता है और एक्चुअली उसे आप फील भी कर सकते हो। बट है ये पूरा प्लास्टिक की टाइप, ये वैसे फ्लैट एजेस भी लेके आता है और पतला है फोन, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं है। इवन वेट चेक करोगे तो वन नाइन्टी टू ग्राम तक पहुंचेगा, तो बहुत भारी भी नहीं है, बहुत हल्का भी नहीं है। हाँ, कंफर्टेबल आपको ये फोन फील होगा। वैसे साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर है इसके और हर बार काम कर रहा है और काफी फास्ट काम कर रहा है। तो हाँ, डिजाइन कुछ इस तरीके का है। अब बिल्ड के अंदर पूरा प्लास्टिक से बना हुआ है तो ये गिर के वैसे टूटेगा नहीं, बॉक्स में कवर है उसके साथ यूज कर लेना। डिस्प्ले में पेंडा ग्लास की प्रोटेक्शन है और वैसे यहाँ पे I P fifty four की रेटिंग भी है, तो नॉर्मल वाटर स्प्लैशेस से कुछ नहीं होगा। और हाँ, हैप्टिक्स इसके ना थोड़े से डिसेंट मिलते हैं। इस प्राइस पे हैप्टिक्स इतने कुछ खास मिलने वाले नहीं है, तो वाइब्रेशन मोटर इतनी कुछ खास नहीं है। बाकी overall build phone solid feel हो रहा है, कहीं से प्रेस वगैरह तो नहीं हो रहा है। अब डिस्प्ले के अंदर देखो एक बड़ी डिस्प्ले है, six point seven two inch की display, full H D plus है और ये एक I P S L C D display है। देखो क्वालिटी के अंदर पहले आपको कलर्स चेक कराऊं तो हाँ, क्वालिटी आपको इस डिस्प्ले में फील होगी। इवन यूट्यूब पे ये डिटेल्स के अंदर ना फोर्टीन फोर्टी पी पे वीडियो चला सकता है मैक्सिमम। एंड ओवरऑल Realme की जैसे डिस्प्ले होती है ना, पंची कलर्स मिलते हैं, डिटेल्स भी ठीक है, वाइड वन एल वन का भी सपोर्ट है। नेटफ्लिक्स वगैरह ज्यादा देखते हो ना तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। नाइन फिफ्टी निट्स की ब्राइटनेस है एंड हाँ, आसानी से आप आउटडोर में भी यूज कर सकते हो। बट ये भी डिस्प्ले ना वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी लेके आती है। बट पंगा वही Realme जैसा रहता है कि सिर्फ यू आई के अंदर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज मिल रहा है। जैसे कोई ऐप खोलते हो ना तो वो सिक्सटी हर्ट्ज या नाइंटी हर्ट्ज में शिफ्ट हो जाता है। इवन Realme के खुद के ऐप भी ना कई बार नाइंटी या सिक्सटी में शिफ्ट हो जाते हैं। तो ऐसा नहीं कि डिस्प्ले स्मूथ नहीं फील हो रही है, बट हाँ रिफ्रेश रेट ऊपर नीचे रहता है। किसी किसी ऐप में काफी स्मूथ है, किसी किसी ऐप में सिक्सटी हर्ट्ज की वजह से उतना स्मूथ आपको फील नहीं होगा। Realme वालों को ये चीज फिक्स करने की जरूरत है क्योंकि हर Realme phone के अंदर ये चीज आपको मिलती है। अब साउंड क्वालिटी के अंदर उन्होंने अच्छा ध्यान दिया है। आपको ड्यूल स्पीकर मिलते हैं, एक बॉटम में है एक टॉप पे आपको मिलता है। हेडफोन जैक भी प्रेजेंट है, लाउड हो रहा है, अच्छी डिटेल। प्राइस के हिसाब से साउंड क्वालिटी आपको बहुत अच्छी मिलती है, इसमें आप बिल्कुल निराश नहीं होगे। हाँ, सॉफ्टवेयर के अंदर थोड़ा सा ध्यान रखना है, थोड़ी ये मेहनत कराता है। पहले अच्छी बात बताऊं, ये लेटेस्ट है एकदम, Realme U I five point oh पे चल रहा है और Android fourteen पे ये फोन बेस्ड है। दो साल के मेजर अपडेट मिलेंगे और तीन साल तक सिक्योरिटी अपडेट मिलेंगे।
प्राइस के हिसाब से ये सब चीज़ें अच्छी हैं, लेकिन मेहनत कहाँ कराता है। स्टार्टिंग में ना ये आपको सेटिंग्स ऑलरेडी ऑन मिलती हैं, इसे ध्यान से आपको ऑफ कर देना है। उसके थोड़ा सा आगे बढ़ोगे ना तो ये बहुत सारे ऐप्स ट्राई करेगा कि आप डाउनलोड कर लो, लेकिन टॉप पे ध्यान से स्किप का बटन है उस पर प्रेस कर देना। लेकिन ये सब करने के बाद भी ना काफ़ी चीज़ें आ जाती हैं। देखो वो ऑफ कर दोगे जो स्टार्टिंग में टॉगल ऑन थे, एड्स वगैरह तो नहीं आती हैं, लेकिन ब्लोटवेयर आपको काफ़ी मिल जाता है। वैसे हॉट गेम्स और हॉट ऐप्स फिर भी आ जाते हैं, उन्हें आपको होल्ड कर रखना है, सेटिंग में जाना है और फिर उसके बाद उन्हें ऑफ कर देना है। हाँ, तो मेहनत करवाते हैं आपसे, बट एक चीज़ थोड़ी सी स्मूथनेस भी सॉफ्टवेयर के अंदर मिसिंग फील हुई, क्योंकि यहाँ पे एनिमेशंस नहीं है। ऐप ओपन करते हो, क्लोज करते हो, तो जहां से ऐप ओपन कर रहे हो वहां पे वो जाके क्लोज नहीं होते, तो ये एनिमेशन यहाँ पे मिसिंग है। वैसे फीचर्स सारे हैं, ऐप लॉक है, ड्यूल ऐप्स है, ऐप हाइड वगैरह कर सकते हो। चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग करनी है तो प्ले स्टोर से ओ डायलर करके ऐप डाउनलोड कर लेना, वो भी आप कर पाओगे। तो हाँ, सॉफ्टवेयर के अंदर दो चीज़ों को ध्यान रखना है। देखो मेहनत आपसे करवाते हैं, जो मैंने आपको सिखा दी कि क्या करना है आपको, लेकिन हाँ दूसरी चीज़ है एनिमेशंस आपको मिसिंग मिलते हैं। फीचर्स सारे हैं, लेटेस्ट है, ये दोनों चीज़ें अच्छी मिलती हैं। वैसे अभी तक आपको ये वीडियो भी अच्छी लग रही है, प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर देना, इससे वीडियो चल जाएगी। अब परफॉर्मेंस की बात करें तो मीडियाटेक का six thousand one hundred plus processor है, यहाँ पे U F S two point one की स्टोरेज है और L P D R four X RAM है। इसके एंटूटू जो स्कोर्स हैं वो चार लाख के क्लोज पहुंच जाते हैं। एंड हाँ, ये जो स्कोर आ रहा है ना इस प्राइस में एकदम ठीक है, लेकिन आपको एक चीज का ध्यान रखना है, इसमें तीन वेरिएंट आपको मिल रहे हैं, चार एक सौ अट्ठाईस, छह एक सौ अट्ठाईस और आठ एक सौ अट्ठाईस। लेकिन चार जी बी रैम वाला मत लेना क्योंकि वो अटकेगा, छह जी बी रैम वाला आप ले लेना और आठ जी बी रैम वाला ओवर प्राइस हो जाता है। अब मेरे पास जो फोन है वो छह एक सौ अट्ठाईस वाला है एंड उसकी परफॉर्मेंस एकदम ठीक है, बिल्कुल नहीं फोन अटक रहा है। ऐप ओपन करते हो वो भी जल्दी खुल जाते हैं और जितने भी ऐप्स मैंने ओपन किए हैं वो मैं बार बार दोबारा खोलता हूँ तो वो रैम में रहते हैं। तो छह एक सौ अट्ठाईस की मैं श्योरिटी ले सकता हूँ, वहाँ पे आपको परफॉर्मेंस ठीक मिलती है। लेकिन हाँ, गेमिंग के अंदर ये स्मूथ प्लस अल्ट्रा भी सपोर्ट कर जाता है बी जी एम आई के अंदर। एंड हाँ, आप फोर्टी एफ पी एस के अंदर खेल सकते हो। वैसे जायरो प्लेयर हो तो हाँ जायरो के अंदर भी डिले नहीं है, उसके साथ भी खेल सकते हो। और अब इस टाइम पे तो फुल गर्मी आ चुकी है, लेकिन मुझे कोई हीटिंग इशू जैसा दिखा नहीं। लेकिन हाँ, मैंने जब सी पी यू थ्रॉटलिंग की तो हाँ इसका ग्राफ काफी ज्यादा फ्लक्चुएट कर जाता है। तो इसी वजह से मैं कह रहा था कि भाई आपको छह जी बी रैम वाला लेना है। पहले तो रियलमी you आई बहुत हैवी है तो चार जी बी रैम के अंदर वो अटक जाएगी, और दूसरा रीजन है हल्की हल्की सी मुझे फ्लक्चुएशन मिली जो छह जी बी रैम वाला संभाल सकता है। लेकिन मेन सवाल है कि कैमरा कैसा है, क्योंकि फाइव जी के साथ बजट फोन के अंदर कैमरा इतना कुछ खास नहीं मिल रहा है। इसमें आपको सिंगल ही कैमरा मिलता है, वैसे फिफ्टी एम पी का है, और इसमें आपको टू एक्स डिजिटल जूम वाला फीचर मिलता है। मैं आपको साइड बाय साइड नॉर्मल और टू एक्स जूम वाली फोटो दिखाता हूँ। पहले चीज नोटिस करो कि बहुत ज़्यादा जूम करोगे ना जब, तो आपको डेफिनेटली फील होगा कि भाई डिटेल्स उतनी ज़्यादा नहीं है, बट हाँ ओवरऑल फोटो अच्छी लग रही है, ब्राइट इमेजेस है, हल्का सा रियलमी वाले थोड़ा सा आपको गोरा करते हैं, कलर्स वगैरह भी अच्छे आ रहे हैं। लेकिन पोर्ट्रेट के अंदर जब मैंने हार्श लाइट कंडीशन में फोटो खींची तो बैकग्राउंड में कई बार बहुत ज़्यादा लाइट हो जाती है। अगर नॉर्मल कंडीशन में जहाँ लाइट बहुत ज़्यादा नहीं होगी वहाँ पे आपको एज डिटेक्शन अच्छा मिलेगा और लाइट कंट्रोल भी अच्छा मिल जाएगा। तो पोर्ट्रेट के अंदर लाइट कंट्रोल का थोड़ा सा आपको मसला मिलेगा, वरना ओवरऑल फोटो दिखने में तो अच्छी लग रही है। अब यहाँ पे लो लाइट के अंदर जरूर आपको डिटेल्स कम फील होती है, लेकिन यहाँ पे भी ब्राइट इमेजेस हैं एंड स्किन टोन्स वगैरह भी अच्छे फील हो रहे हैं। बट हाँ लो लाइट के अंदर ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे आपको डिटेल्स जरूर कम फील होगी, लेकिन हाँ ओवरऑल ब्राइट इमेजेस तो जरूर आ रही हैं। लेकिन आप वीडियो बनाते हो तो ten eighty P thirty F P S के सपोर्ट है मैक्सिमम, एंड हल्का हल्का सा यहाँ पे भी आपको शेकीनेस मिलेगा, बहुत ज्यादा नहीं है, बट हाँ इसे मैं बहुत ज्यादा स्टेबल भी नहीं कह सकता। वैसे फ्रंट कैमरा सिर्फ एट एम पी का है और मैं सोच रहा था कि ये बहुत खराब काम करेगा, बट इसने सरप्राइज किया। देखो नॉर्मल बिना जूम करे फोटो देखोगे तो भाई डिटेल्स भी आपको फील होंगी, लाइट कंट्रोल बहुत अच्छा है, स्किन टोन्स भी अच्छे रख रहा है, पोर्ट्रेट शॉट्स भी देखो इसके, उसमें भी आपको लाइट कंट्रोल और एज डिटेक्शन अच्छा मिलेगा। लेकिन हाँ, मैंने स्काई में नोटिस किया हल्के से कलर ज़्यादा बूस्ट कर देते हैं। इसके अलावा डे टाइम में अच्छा काम कर रहा है सेल्फी कैमरा, लो लाइट में जरूर एट एम पी का ही है तो यार वहाँ पे आपको डिटेल और कम हो जाएगी। ब्राइट तो है इमेज लेकिन उतनी ज़्यादा यूजेबल नहीं है। वैसे इससे भी ten eighty P thirty F P S पे आप वीडियो बना सकते हो एंड उसके अंदर भी हल्का सा शेकीनेस मिला, बहुत ज़्यादा स्टेबल नहीं कहूँगा मैं इसे, काइंड ऑफ सेम ही है जैसे बैक कैमरे की आपको वीडियो बनती है। वैसे सारी फोटोज मैंने गूगल ड्राइव में सेव कर दिया, आप खुद जाके भी एक बार चेक करना, आपको कैमरे का और अच्छा आइडिया मिल जाएगा। लेकिन जो इस प्राइस में आपको मिलता ही है फाइव जी फोन्स के साथ कि लो लाइट में हल्की सी डिटेल कम होती है, वो यहाँ पे भी होती है। डे टाइम में सेल्फी कैमरा बहुत अच्छा काम कर रहा है, डे टाइम में बैक कैमरा भी अच्छा काम कर रहा है, बट पोर्ट्रेट शॉट्स के अंदर लाइट थोड़ी ज्यादा हो जाती है। इस तरीके का इसका कैमरा है। वैसे नेटवर्क के अंदर फाइव जी में कोई दिक्कत नहीं मुझे मिली। यहाँ पे आपको नौ फाइव जी के बैंड मिलते हैं और फोर जी प्लस भी अच्छा चल रहा है। सिम स्लॉट भी ऐसा दिया है जहाँ पे आप दो सिम लगा सकते हो या एक सिम और एक एस डी कार्ड। बट एक कॉम्बिनेशन मुझे काफी अच्छा लगा, पांच हजार एम एच की बैटरी है इस फोन में और फोर्टी फाइव what का चार्जर आपको बॉक्स के अंदर ही मिलता है, तो हाँ ये कॉम्बिनेशन काफी अच्छा है। अब आखिरी में यही सवाल रहता है कि क्या इस फोन को आपको ले लेना चाहिए, तो सारे पॉजिटिव और नेगेटिव मैंने एकदम क्लियर बताया कि किस तरीके से ये फोन परफॉर्म कर रहा है। फिर भी मैं साइड बाय साइड लिख के बता देता हूँ, आप आसानी से नेगेटिव रीड करके और पॉजिटिव रीड करके जान सकते हो कि अगर इस फोन में ऐसा कोई नेगेटिव है जो आपको बहुत ज्यादा दिक्कत देगा तो आपके लिए ऑब्वियसली फोन नहीं बना है। लेकिन ये जो भी नेगेटिव मैंने आपको बताया, अगर इससे आपको ज्यादा दिक्कत नहीं है तो ये फोन आपके लिए बना है। वैसे क्योंकि मैंने आपको छह जीबी रैम वाला वेरिएंट लेने को बोला है तो ये फोन तेरह हजार पांच सौ में आपको पड़ेगा, ऑफर में ये बारह हजार के आसपास पड़ सकता है, तो बारह तेरह हजार के हिसाब से काफी बैलेंस्ड फोन है। आपको कैसा लगा ये फोन कमेंट सेक्शन में बताना, और किसी फोन से आपको कंपैरिजन चाहिए इस फोन का तो वो भी कमेंट सेक्शन में बता देना। होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो। मैं ऐसे सिंपल वीडियोस बनाता हूँ स्ट्रेट टू the point, ताकि आप आसानी से समझ सको, आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे करना। वीडियो अच्छी लगी लाइक एंड शेयर कर देना। मिलते हैं आप लोग से अगली वीडियो में। Thanks for watching and love for all.